Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम Non Verbal Reasoning के इम्पोर्टेंट टॉपिक embedded figure के बारे में पढ़ेंगे। embedded figure यानी सन्निहित आकृति, ठीक है। ये पार्ट वन है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। embedded figure में होता क्या है, हमें एक क्वेश्चन फिगर दिया गया होता है और ये क्वेश्चन फिगर दिए गए चार ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन के अंदर छुपा हुआ है, ठीक है। तो हमें उस फिगर को ढूंढना है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन में आप देखिए क्या लगता है आपको कि ये छुपा होगा। देखिए क्वेश्चन फिगर में ये पार्ट कटा हुआ है तो ए ऑप्शन में तो कहीं भी नहीं है, बी में है, इस तरह से हो सकता है, लेकिन ये जो पार्ट है क्वेश्चन फिगर के कंपैरिजन में थोड़ा बड़ा है तो बी ऑप्शन भी गलत है। सी ऑप्शन तो है ही गलत, लेकिन डी ऑप्शन में देखिए ये जो पार्ट है वो as it is question figure से मैच करता है। तो हमारा जो एक्स फिगर है क्वेश्चन फिगर डी ऑप्शन के अंदर छुपा हुआ है, तो डी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। सेकंड क्वेश्चन है, ये हमारा क्वेश्चन फिगर है, ठीक है। सबसे पहले ढूंढने की कोशिश कीजिए ये जो पार्ट है क्वेश्चन फिगर का किस में मैच करता है। अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन की बात करूं तो इतना तो मैच कर गया, यहाँ पे एक लाइन होनी चाहिए थी, ठीक है, और अगर ये लाइन होती यहाँ पे तो हमारा जो क्वेश्चन फिगर है फर्स्ट ऑप्शन में छुप जाता और वही हमारा आंसर होता, तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया गलत। <clears throat> सेकंड ऑप्शन की बात करूँ मैं, यहाँ पे एक लाइन मिसिंग है, अगर यहाँ भी लाइन होती तो हमारा सेकंड ऑप्शन सही होता, तो मतलब सेकंड ऑप्शन भी हमारा गलत है। थर्ड ऑप्शन की बात करता हूँ तो थर्ड ऑप्शन में हमारा जो क्वेश्चन फिगर है वो embedded है, तो थर्ड ऑप्शन हमारा सही आंसर है। तीसरा क्वेश्चन है, <clears throat> ये हमारा क्वेश्चन फिगर हो गया, दिए गए चार ऑप्शन में हम इसको ढूंढते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में देखिए ढूंढने की, आप देख सकते हो हमारा जो क्वेश्चन फिगर है वो फर्स्ट ऑप्शन में ही छुपा हुआ है, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही आंसर है। फोर्थ क्वेश्चन है, ये जेड शेप का फिगर है, ठीक है, चार ऑप्शन में ढूंढते हैं। देखिए फर्स्ट ऑप्शन में तो कहीं भी इस तरह से लाइन नहीं लगी हुई, तभी जेड बनेगा, तो फर्स्ट ऑप्शन गलत, सी भी गलत और डी में तो टी बना हुआ है, ये भी गलत, तो हमारा सही आंसर कौन सा है, बी। कैसे, ये देखिए, तो हमारा जो क्वेश्चन फिगर है वो ऑप्शन बी में छुपा हुआ है, तो option B is the right answer. पांचवा क्वेश्चन है, <clears throat> ये क्वेश्चन फिगर है, ठीक है, चार ऑप्शन में ढूंढिए। आप सबसे पहले ये ढूँढने की कोशिश कीजिए कि क्वेश्चन फिगर का ये वाला पार्ट ऊपर एक ट्रायंगल और बीच में लाइन लगी हुई है, किसे मैच करता है। देखिए ऊपर एक उल्टी ट्रायंगल है लेकिन अंदर लाइन नहीं है, तो फर्स्ट ऑप्शन यानी ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया। बी में देखता हूँ, बी में मैच करता है तो हम क्या करते हैं, पूरा ही बना लेते हैं, ठीक है। तो हमारा जो क्वेश्चन फिगर एक्स है वो बी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो ऑप्शन जो बी है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये हमारा क्वेश्चन फिगर है और ये क्या है, हमें दिए गए चार ऑप्शन में से किसी एक में छुपा हुआ है और हमें वो ढूंढना है, ठीक है। अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन की बात करूं यानी ए, ए, ए फिगर की, ए ऑप्शन की, तो अगर ये पार्ट और होता तो हमारा ए ऑप्शन है वो सही आंसर होता, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। बी की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे एक लाइन मिसिंग है, यहाँ भी एक लाइन मिसिंग है, ठीक है, तो बी ऑप्शन भी गलत है, सी भी गलत है, डी की देखते हैं, ठीक है। तो हमारा जो क्वेश्चन फिगर है वो डी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। सातवां क्वेश्चन की बात करते हैं। आप सबसे पहले सिर्फ इस पे फोकस कीजिए, ये क्या है, एक पेंटागन। पेंटागन किस में है, ठीक है, ए ऑप्शन में नहीं है, ना ही बी में, सी में है। ये रही पेंटागन, ठीक है। और बाकी का पार्ट किस तरह से बनेगा, ठीक है, तो हमारा जो एक्स फिगर है सी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो सी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। आठवां क्वेश्चन है, वेरी इजी, ये किस फिगर में छिपा हुआ है, ये वर्टिकल लाइन और ये दो इस तरह से, तो हमारा जो सी ऑप्शन है वो सही आंसर है। नौवां क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पे तीन चार ट्रायंगल हैं, एक और दूसरी ये, इन दो ट्रायंगल में टी का निशान बना हुआ है इस तरह से, और बची हुई दो ट्रायंगल के अंदर क्या लगा हुआ है, दो वर्टिकल लाइन, ठीक है। अब एक स्क्वायर चार ट्रायंगल में तभी कन्वर्ट हो सकता है अगर उनको डायगोनली काटा जाए। तो ए ऑप्शन को तो ऐसे डायगोनली काटना चाहिए था, लेकिन काटा नहीं हुआ, तो ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया और डी ऑप्शन भी हमारा गलत है। बी और सी को डायगोनली काटा गया है। डायगोनली काटने पर आप नोटिस करोगे बी ऑप्शन में ये जो चार पार्ट बने हैं ट्रायंगल हैं, लेकिन सारे के सारे पार्ट क्या है, आइडेंटिकल हैं, ठीक है। हर एक पार्ट में क्या होता है, इस तरह से दो लाइनें हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। अब मैं सी की बात करता हूँ। सी में मैंने ये दो ट्रायंगल देखी, ठीक है, ये दो ट्रायंगल लेफ्ट और राइट, तो दो में क्या है, टी का निशान बना हुआ है, ये टी है, ठीक है। और ऊपर और नीचे वाली ट्रायंगल में क्या है, सिंपल दो लाइनें हैं, जैसे कि एक ये रही, एक ये रही, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये हमारा क्वेश्चन फिगर है, ठीक है। तो अगर मैं ए ऑप्शन की बात करूँ, ये वर्टिकल लाइन, फिर छोटी सी हॉरिजॉन्टल, नीचे ये लाइन थोड़ी और लेंथ ही होनी थी, चाहिए थी, जो नहीं है, तो ए ऑप्शन हमारा गलत। बी की बात करूँ तो यहाँ हॉरिजॉन्टल लाइन होनी चाहिए थी, तो बी भी गलत, सी भी गलत। डी की बात करता हूँ, ये जो पार्ट है, जो हमारा एक्स फिगर है, वो डी फिगर के अंदर छुपा हुआ है, तो डी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। Thank you.